नमस्कार। तो अब यह तय हो गया है कि जाति आधारित आरक्षण की व्यवस्था जारी रहेगी और आर्थिक रूप से पिछड़े सवर्णों को भी 10 प्रतिशत आरक्षण मिलता रहेगा। सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की जो संवैधानिक बेंच थी, उसके फैसले से ये चीजें स्पष्ट हो गई हैं। बड़े हिचकते हुए ही सही, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह मान लिया है कि जो जाति आधारित आरक्षण की व्यवस्था है वो जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने बहुमत से, यानी पाँच जजों की बेंच ने तीन दो के बहुमत से यह फैसला दे दिया है कि जो 10 प्रतिशत आरक्षण है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, यानी ईडब्ल्यूएस का जो आरक्षण है गरीब सवर्णों का, वो भी जारी रहेगा। तो अब ये, और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से तीसरी बात यह भी साफ हो गई है कि आरक्षण की सीमा 50 प्रतिशत से बढ़ाई जा सकती है। इस 10 प्रतिशत आरक्षण से ही वो सीमा बढ़ गई थी, संसद से कानून बना करके उसको बढ़ा दिया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी अब उस पर मुहर लगा दी है। तो ये तीन चीजें अब साफ हो गई हैं। अब इसको दूसरे राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, राजनीतिक जो घटनाक्रम है उसके साथ जरा जोड़ करके देखिए तो एक नई अलग तस्वीर बनती है। प्रधानमंत्री पिछले काफी दिनों से कह रहे हैं कि रेवड़ी कल्चर बंद होना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में भी इस पर सुनवाई चल रही है। अब सवाल है कि आरक्षण की जो ये व्यवस्था है, जो अभी अभी जिस तरह से आरक्षण दिया जा रहा है, क्या यह रेवड़ी नहीं है? और क्या इसी में इसको जिस तरह से बढ़ाया जा रहा है, इसका जो विस्तार किया जा रहा है, वो भी एक रेवड़ी कल्चर का तरीका नहीं है? अगर इस पर विचार करें, इस आरक्षण पर जो 10 प्रतिशत का ईडब्ल्यूएस का आरक्षण है, जो गरीब सवर्णों को मिलने वाला आरक्षण है, उस पर विचार करें तो यह पता चलेगा कि कैसे यह रेवड़ी है। भारत सरकार ने इस साल संसद के बजट सत्र में जो सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री हैं भारत सरकार की प्रतिमा भौमिक, उन्होंने एक आंकड़ा पेश किया। उन्होंने सवाल के लिखित जवाब में, एक सदस्य के सवाल के लिखित जवाब में बताया कि आरक्षण का यह कानून पास होने के बाद, जनवरी 2019 में जब यह कानून पास हुआ था, उसके बाद 19 और 20 में दो सालों में भारत सरकार में सिर्फ 132 लोगों को नौकरी मिली है ईडब्ल्यूएस के तहत, सिर्फ 132 लोगों को। अब अब इससे ज्यादा रेवड़ी का रेवड़ी की मिसाल क्या होगी कि इतना बड़ा कानून बना, इतना हल्ला हुआ इसका, और उस कानून के तहत दो साल में सिर्फ 132 लोगों को नौकरी मिली भारत सरकार में। 2021 का आंकड़ा सरकार के पास उपलब्ध नहीं था अप्रैल तक, अप्रैल 2022 तक 2021 का आंकड़ा उपलब्ध नहीं था। और राज्य सरकारों में कितनी नौकरियाँ मिली हैं उसका भी आंकड़ा उपलब्ध नहीं था, इसलिए केंद्रीय राज्य मंत्री ने वो आंकड़ा नहीं दिया। हालाँकि उन्होंने एक दिलचस्प बात बताई कि केंद्र सरकार के अलग अलग मंत्रालयों को इस योजना को, ईडब्ल्यूएस के आरक्षण की योजना को लागू करने के लिए 4315 करोड़ रुपए दिए गए थे और तैंतालीस, दो साल में 4315 करोड़ आवंटित हुए और 132 लोगों को नौकरी मिली। तो ये ईडब्ल्यूएस के आरक्षण की हकीकत है। हो सकता है अब कुछ बढ़े, लेकिन अभी तक की स्थिति ये है।
अभी पिछले महीने एक और रेवड़ी की बात हुई। पिछले महीने प्रधानमंत्री ने, केंद्र सरकार ने एक आयोग बनाया, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस के जी बालाकृष्णन की अध्यक्षता में वो आयोग बना, जो इस बात पर विचार करेगा कि जो जो हिंदू धर्म परिवर्तन करके क्रिश्चियन और मुसलमान बनते हैं, ईसाई और मुसलमान बनते हैं, उनके जो दलित हैं उनको आरक्षण की व्यवस्था किस तरह से दी जा सकती है। अभी तक उनको आरक्षण नहीं मिलता है। अभी धर्म परिवर्तन करके बौद्ध बनने वाले या सिख बनने वाले दलितों को तो आरक्षण मिलता है, लेकिन जो मुसलमान बनते हैं या ईसाई बनते हैं उनको आरक्षण नहीं मिलता है। तो इसके लिए जस्टिस के जी बालाकृष्णन की अध्यक्षता में एक आयोग बना है। अब उनको भी अब एक एक ये मान लिया जाए कि उस आयोग की सिफारिश अगर आती है तो सरकार एक रेवड़ी जो जो क्रिश्चियन और मुसलमान दलित हैं उनको भी देगी आरक्षण का एक, इसी में से जो जितना भी आरक्षण के तहत पद है जो भी निकल रहा है उसमें एक उनको भी एक रेवड़ी मिलेगी। अभी पिछले दिनों जब हैदराबाद में भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी हुई तो प्रधानमंत्री ने वहां अपनी पार्टी के लोगों से कहा कि वो पसमानदा मुसलमानों के बीच जाएं, यानी जो पिछड़े मुसलमान हैं जिनकी आबादी 85-90 प्रतिशत है मुसलमानों की कुल आबादी में, उनके पास जाएं, उनके बीच काम करें, तो उनकी बेहतरी के लिए, उनके उत्थान के लिए काम करें। तो ये भी एक अंदाजा लगाया जा रहा है कि किसी न किसी तरह की रेवड़ी आरक्षण से हो या जैसे भी हो उनको भी एक दिया जा सकता है। तो पहले से आरक्षण देश में मिल रहा है पिछड़ों को, दलितों को, आदिवासियों को। उसके बाद 10 प्रतिशत आरक्षण गरीब सवर्णों के लिए घोषित किया गया और उसकी सीमा रखी गई कि 8 लाख रुपए सालाना आय से जिसकी कम है उसको ये सुविधा मिलेगी। तो 8 लाख से कम सालाना आय वाले दायरे में उस श्रेणी में पचासी प्रतिशत के करीब सवर्ण आ जाते हैं। तो अब एक तरह से ये जो ओबीसी की आबादी है चौवन प्रतिशत उसको मिल रहा है, जो दलित की आबादी है पंद्रह प्रतिशत उसको मिल रहा है, जो आदिवासी की आबादी है साढ़े बारह साढ़े सात प्रतिशत उसको मिल रहा है, दस प्रतिशत सवर्णों को मिल रहा है गरीब सवर्ण जिसमें पचासी प्रतिशत सवर्ण आ जाते हैं। तो अब देश की लगभग 80 प्रतिशत आबादी को आरक्षण मिलने लगा है, पचहत्तर अस्सी प्रतिशत आबादी को। अगर क्रिश्चियन और मुस्लिम दलित आ जाते हैं और उसमें फिर बाद में पसमानदा मुसलमान भी आ जाते हैं तो फिर ये ये, ये दायरा और बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन अब सवाल है कि नौकरी है कहाँ? भारत सरकार के पास नौकरियां हैं क्या जिसमें से वो इतने बड़े समूह को, इतने बड़े आरक्षण सबको देने के बाद सबको नौकरी मिल जाएगी? असल में सरकार के पास सरकारी नौकरियां लगातार कम होती जा रही हैं। ये आज का फिनोमिनन नहीं है, ये उदारीकरण के साथ ही कम होना शुरू हो गया था, नौकरियां कम होने का सिलसिला उसी के समय शुरू हो गया था। और उसके पहले भी कोई ये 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 अफर्मेटिव व्यवस्था जो थी वो बहुत कारगर नहीं हुई, क्योंकि एक छोटे से समूह को, ओबीसी के भी भीतर एक छोटे से समूह को ही इसका लाभ मिला। इसलिए आरक्षण का दायरा बढ़ाते जाने, इसका विस्तार करने, इसमें नए नए समूहों को जोड़ने की बजाय अभी जो स्थिति है उस स्थिति में आरक्षण को तार्किक बनाने की जरूरत है, तर्कसंगत बनाने की जरूरत है। उसके लिए आंकड़े जुटाने जरूरी हैं और उन आंकड़ों का वैज्ञानिक विश्लेषण जरूरी है।
एक एक 2017 में इसी सरकार ने एक दिल्ली हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस रही जस्टिस जी रोहिणी की का एक आयोग बनाया था। उस कमीशन की रिपोर्ट अभी नहीं आई है, पिछले दिनों उसको एक और विस्तार दे दिया गया जो जनवरी 2023 तक है। लेकिन इस आयोग ने, जस्टिस रोहिणी आयोग ने जो कहा है उसके आंकड़ों पर, उस पर विचार करने की जरूरत है। जस्टिस रोहिणी आयोग ने कहा कि ओबीसी के आरक्षण के तहत जो नौकरियां मिलती हैं उसमें से संतानवे प्रतिशत नौकरी सिर्फ 25 प्रतिशत जातियों को मिल जाती है। यानी ओबीसी में जो मजबूत और आर्थिक सामाजिक रूप से जो आगे की पंक्ति की जातियां हैं, जो मजबूत जाति है, जो पहले से ही सक्षम जाति है, उसको इस आरक्षण का सबसे सर्वाधिक लाभ मिलता है। उस 25 प्रतिशत जो जातियां और उपजातियां हैं, ओबीसी की जो उपजातियां हैं, उनको 97 परसेंट नौकरियां मिलती है और बाकी 75 प्रतिशत के लिए सिर्फ 3 प्रतिशत नौकरी बचती है। उन्होंने यहां तक बताया कि नौ सौ तिरासी ऐसी उपजातियां हैं ओबीसी की, जो टोटल ओबीसी का पूरा जो समूह है उसका उसका सैंतीस प्रतिशत है। उन नौ सौ तिरासी जातियों को इस आरक्षण के तहत कोई प्रतिनिधित्व नहीं मिला है, कोई नौकरी नहीं मिली। इसका मतलब है कि जो पिछड़ों में भी सबसे पिछड़ा है, जो एकदम डाउन ट्रॉडन है, वंचित है, सबसे गरीब है और सामाजिक शैक्षणिक रूप से सबसे पिछड़ा है, उसको आरक्षण की इस व्यवस्था का पचहत्तर साल में कोई लाभ नहीं मिला है। तो सरकार को जो सबसे पहला काम करना चाहिए वो ये है कि रोहिणी आयोग की रिपोर्ट जल्दी से जल्दी आए और उस आधार पर उन समूहों को प्रतिनिधित्व देने की, की का, का काम हो जो जो सबसे पिछड़े हैं, सबसे दलित हैं। ये ध्यान रखना होगा कि जो आरक्षण की व्यवस्था है भले जाति आधारित है, लेकिन ये सिर्फ जाति का मामला नहीं है, जातीय असमानता की बात नहीं है, ये प्रतिनिधित्व की असमानता की बात है। जो सरकारी नौकरियां हैं, जो सरकारी शैक्षणिक संस्थान है या जो भी निजी भी उच्च शिक्षण संस्थान है, उसमें उसमें जो प्रतिनिधित्व की असमानता है उसको दूर करने के लिए यह व्यवस्था बनाई गई थी। और वो तब होगी, वो वो असमानता तब दूर होगी जब सरकार के पास ताजा आंकड़े होंगे और उनका वैज्ञानिक विश्लेषण होगा। सरकार को चाहिए कि वो तमाम अपने अपना पूर्वाग्रह छोड़ करके और जातीय जनगणना पर जाए, जिसके लिए बिहार सरकार ने जिसकी घोषणा की है और अपनी तरफ से फंड दे करके कराने का ऐलान किया है, उसको अखिल भारतीय स्तर पर हो कि जातियों की जनगणना हो, उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति का पता लगाया जाए और उस आधार पर जो सबसे पिछड़ा है, जो सबसे वंचित है, जिसका कोई प्रतिनिधित्व नहीं है, उसको प्रतिनिधित्व देने की देने का काम किया जाए। सरकार को निजी सेक्टर में भी आरक्षण की तरफ बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए। 2019 में इसके बारे में विचार हुआ था, जिस साल ये गरीब सवर्णों को आरक्षण देने की बात हुई थी, जिस जो कानून बना था, उसी साल उस समय उस समय जो शिक्षा मंत्री थे उन्होंने ये एक इसका बिल तैयार कराया था केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्री ने, तब एचआरडी नाम होता था इस मिनिस्ट्री का, तो एक बिल तैयार कराया गया था जिसमें ये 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 प्रावधान था कि जो प्राइवेट विश्वविद्यालय हैं, जो उच्च शिक्षण संस्थान है निजी, उसमें आरक्षण की व्यवस्था लागू हो। उसके बाद प्रकाश जावड़ेकर ने उस समय यह भी कहा था कि इस पर इसको इसको विचार के लिए कानून मंत्रालय के पास भेजा गया है और सरकार इसको लेकर के गंभीर है कि उच्च शिक्षण संस्थानों में आरक्षण की व्यवस्था लागू हो। ये इस फैक्ट के आधार पर यह बना था क्योंकि उच्च शिक्षा हासिल करने वाले जो 75 प्रतिशत छात्र हैं वो निजी शिक्षण संस्थानों में है। उच्च शिक्षा के बहुत लिमिटेड संस्थान है भारत में आबादी के अनुपात में। और अभी जिस तरह से प्रोत्साहन दिया जा रहा है उससे निजी शिक्षण संस्थान लगातार बढ़ रहे हैं और उनका विदेशी विश्वविद्यालयों के साथ भी अब टाई अप होगा, उसके भी कैंपस खुलने वाले हैं। तो ये ये सोच करके एक, एक 2019 में एक पहल की गई थी और उसको कानून मंत्रालय के पास उस बिल को विचार बिल को विचार के लिए भेजा गया था। लेकिन दुर्भाग्य से निजी शिक्षण संस्थानों में आरक्षण का वह बिल अभी तक आगे नहीं बढ़ा है। उसको भी सरकार को ए, सोचना चाहिए कि किस तरह से उसको लागू किया जाए ताकि अधिकतम लोगों को उच्च शिक्षा हासिल हो सके। उसमें उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जो दलित और वंचित हैं, जो पिछड़े हैं, गरीब हैं, उनका प्रतिनिधित्व भी बढ़े उसी अनुपात में जिस अनुपात में सक्षम और संभ्रांत वर्ग का है। तो सरकारी नौकरियों के साथ साथ एक तो सरकार को ये कोशिश भी करनी चाहिए है कि सरकारी नौकरियों में जो की संख्या जो घट रही है उसको जो खाली पद पड़े हुए हैं उनको भरा जाए, सार्वजनिक उपक्रमों की बिक्री रोकी जाए, लेटरल एंट्री के जरिए आरक्षण के नियमों को ताक पर रख करके जो बहालियां हो रही हैं उनको बंद किया जाए और उसके साथ साथ जो निजी शिक्षण संस्थान है उनमें आरक्षण के उनमें आरक्षण की व्यवस्था का जो बिल आया था उसको आगे बढ़ाया जाए। और उसके साथ ये जस्टिस रोहिणी आयोग की जो सिफारिश आए, जो अभी उसके जो शुरुआती फाइंडिंग्स हैं, उसके आधार पर आंकड़े जुटा करके उन समूहों पर ध्यान दिया जाए जिनका प्रतिनिधित्व कम है। अगर सरकार ऐसा नहीं करती है तो इसका सीधा मकसद, सीधा मतलब ये निकलेगा कि आरक्षण की व्यवस्था को जारी रखते हुए सिर्फ एक भावनात्मक कार्ड प्ले करने का, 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 का काम राजनीतिक दल कर रहे हैं, सरकार भी वही काम कर रही है। ये इसका मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा समूहों को इसमें शामिल कर लो, उनको वास्तविक लाभ हो या ना हो, उनको आरक्षण की रेवड़ी दे दो। मैं ओबीसी समुदाय को भी दे दो, दलित को भी, आदिवासी को भी, पसमानदा मुसलमान को भी शामिल कर दो, जो दलित क्रिश्चियन और मुसलमान है उनको भी शामिल कर दो, सवर्णों को भी शामिल कर दो, सबको शामिल कर दो, बेशक उनको वास्तविक अर्थों में नौकरी मिले या ना मिले। अगर इस स्थिति को सरकार बदलना चाहती है और पिछले 75 साल से जो व्यवस्था चल रही है उसकी जो कमियां हैं उनको दूर करना चाहती है, उन विसंगतियों को दूर करना चाहती है, तो तत्काल ये काम करने होंगे कि जाति आरक्षण हो, सामाजिक आर्थिक स्थिति का पता लगाया जाए, उस आधार पर सबसे वंचित और पिछड़ों का प्रतिनिधित्व बढ़ाया जाए, निजी सेक्टर में भी आरक्षण की व्यवस्था की जाए और प्राइवेट जो शिक्षण संस्थान है उसमें भी आरक्षण की व्यवस्था का जो बिल तैयार किया था 2019 में सरकार ने, उसको आगे बढ़ा करके लागू किया जाए। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।